सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल माशार्दा म्यूजिकल ग्रूप यूटूब चैनल को शेयर करें हमारे सारे वीडियो साथी लाइक करें और आप सभी से निवेदन हैं कि हमारे टेलिग्राम के दो चैनल है म्यूजिकल थियूरी और परिवार शक्ती फाउंडेशन माशार्दा म्यूजिकल ग्रूप जिनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है साथ ही यदि आप संगीश सीखना चाहते हैं आफ लाइन दोनों मोड पर तो संपर्क करें हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए नमबरों पर साथ ही यदि आप अपने क्षेत्र में कोई कारिकरम कराना चाहते हैं या चाहते हैं स्पेसल बादक तो इसके लिए भी सब्सक्राइब करें हमारा यूटूब चैनल माशारदा म्यूजिकल ग्रूप और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए नमबरों पर कॉल करें साथ ही यदि आप अपने गीत और भजन हमारे चैनल से प्रसारित कराना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें हमारा दूसरा चैनल बुन्देली लोक माधुरी साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर एक फॉर्म है जिसे भर कर हमारे वाट्सेप समूह बुन्देली लोक माधुरी समूह की संदेश सदस्यत अले सकते हैं नमस्कार साथियों मैं हूँ आप सबका मित्र परदी प्रैदास स्वागत करता हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल माशारता म्यूजिकल ग्रूप में जी हाँ आज का वीडियो हम लेकर के आए हैं राग देशकार के विशे में चर्चा करने जा रहे हैं शमा करें दोस्तों बहुत दिन से मैं कोई वीडियो नहीं ला पा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा कारिकरम चल रहे थे उनकी विश्तता थी तो बहुत समय से में कोई वीडियो नहीं ला रहा था संगीत का पर अब वीडियो सुनिए राग तेशकार यह राग बिलावल थाट का राग है इसमें मा और नी सभी मा और नी स्वर वर्जित हैं बाकी सभी स्वर प्रयोग किये जाते हैं इसलिए इसकी जाती औरव औरव है इसमें धैवत स्वर याने धा वादी है तथा गंधार स्वर याने गा समवादी है यदि इस राग में धा को छोड़ दिया जाए तो इसमें भूपाली राग की छाया जलक जाएगी किन्तु भूपाली राग कल्यान थाट का है और यह राग बिलावल थाट का माना जाता है मित्रोपन शंकलावी बिलावल की ही चल रही है उसमें जितने राग भी हैं हम सभी के विशे में आपको बताएंगी जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देवगिरी बिलावल, अलहिया बिलावल, यमिनी बिलावल सभी के विशे में सुना अब आईए देशकार का गायन समय जाते हैं राग देशकार का गायन समय दिन का प्रथम प्रहर है और यह उत्तरांग प्रधान राग है गंभीर प्रकृती का राग है और भक्ती रश से उत्प्रोध है इसमें छोटा ख्याल, दुरूपत, बड़ा ख्याल सभी गाय जाते हैं आरो, आवरो, और पकड़, सबसे पहले आरो सारेगा पाना सातु आरो अबरो एक बार्फास चुनिये साधि गापन साध्पा गरीशा पकारि धापन गापन आños आईए अब हम राग देशकार में कुछ अलंकारों को बाते हैं उसके बाद आगे बताएंगे ठीक है साजा पहला अलंकार सारे गापा तासा सादा पा गरिसा दूसरा लंकार साजा रे गापा गरिसा अगला लंकार थीसरा सादा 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 चौता सारिशा पाग चवा कर्दा करें चेट्वा सा शा रिरी सा संघ करें करें कर्दा पर फाप सासारीरिसासा सासारीरिसासा धथा सासा धथा पापाथार्ः पाफापागा पापागागा रिरिगगर रिरि सा besar रिरिकॉ सा्त्रा स्रिगगर्ः पτα्रिग पःद्था साध्धा पान्धा परंग पार्गारी गरिसा आत्वा साध्यादा पासाध साध्यादा पावसाध धागपने दस वा तो ये दस तक अलंकार हमने राग देशकार में गाए उमीद करते हैं कि ये आपको अच्छे लगे होंगे आगे भी हम अलंकार बना सकते हैं ठीक है तो फिर मिलते हैं अगले वीजियो के साथ राग देशकार के सरगम गीत के साथ उसे लिखने की प्रक्रिया भी हम बताएंगे गाने की प्रक्रिया भी हम बताएंगे ठीक है मित्रों तो आज के लिए लेते हैं यहीं अनुमती धन्यवाद